Hey what's up guys, welcome to super user आज का ये वीडियो non-rotate phones के लिए होने वाला है इस वीडियो में हम ऐसे आप की बात करेंगे जो हमारे बैटरी को काफी हद तक बचा सकता है बहुत सारे आप की दिक्कत ये रहती है कि उनको बंद कर देने के बाद भी हो बैक्डरॉंड में रहते रहते हैं जो हमारे बैटरी पर डारेक्ट इंपक्ट डालता है इसी से बचने के लिए फोर्स स्टॉप का फीचर इंट्रोड्यूस किया गया था ताके वैसे एप्स को मैनुवली बंद किया जा सके आज का ये वीडियो एक क्लिक पर हमारे सभी सेलेक्टेड एप्स को फोर्स स्टॉप कर देगा और यही इस एप को काफी जबर्दस बनाता है क्योंकि ऐसे फीचर वाला आप ज्यादा तर रूटेट फोन के लिए बनता है सो इंस्टॉल करने के लिए प्ले स्टॉर लाउंच करते हैं यहां सर्च करते हैं किल अप्स यह है वो एप्लिकेशन इंस्टॉल कर लेते हैं पहले तो मैं डार्क थी बिलेबल कर लेता हूँ थ्री डॉट पर जाके यहां यह बाइडिफॉल्ट आप्स पर सेलेक्टेट होगा एक्चुली में वो एक्षेप्टन लिस्ट है बट हमें कस्टम लिस्ट में जाना है यहां प्लस आइकन पर क्लिक करके आप्स को सेलेक्ट कर लेते हैं कि किन किन आप्स को हमें फोर्स स्टॉप करना है एप्स सेलेक्ट हो जाने के बाद इस प्ले आइकन पर हिट करते ही सारे सेलेक्टेट आप्स फोर्स स्टॉप हो जाएंगे एक एक करके बट उससे पहले मैं VPN चालू कर लेता हूँ VPN आउन होती ही इसका आइकन उपर बन के आ जाएगा और जैसे ही मैं प्ले के आइकन पर हिट करूगा तो इसका आइकन उपर से हट जाना चाहिए तो हिट करते हैं आइकन हट चुका है यानि कि यह application बढ़िया काम करता है यहाँ by default user apps enable है बट system apps को enable करने के लिए हमें इसका pro version purchase करना पड़ेगा तब हम लोग system apps को भी select कर पाएंगे बट प्रसली मुझे यह useless लगता है क्योंकि प्रसली मैंने यह notice किया है कि system apps को extra privilege रहता है उसको force stop कर देने के बाद भी वो automatic release हो जाता है background में और यहाँ पर वो apps हैं जो user apps तो हैं बट उनको मैं force stop नहीं करना चाहता 3.0 में second option है create shortcut का shortcut बजाने के बाद हमें बार बार इस application में enter नहीं करना पड़ेगा apps को force stop करने के लिए बस इस icon पर hit करते ही अपना काम हो जाएगा non-retired phones के लिए मैं काफी time से इस type का app खोज रहा था आपको कैसा लगए यह comment box में बताना मत भूलना मिलते हैं next video में तब तक के लिए good bye